आज हम बात करेंगे वृषभ राशि वालों के लिए जून दो हज़ार बीस के पहले सप्ताह के बारे में। जानेंगे एक जून से लेकर सात जून तक का समय आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो आइए शुरू करते हैं। सप्ताह की शुरुआत में घर और स्थायी संपत्ति से जुड़े कार्यों का हल हो सकता है। इसमें गतिविधि तेज होने से आपको काफी अच्छी उम्मीद दिखेगी। शुरुआत में आप अपने कार्यस्थल पर प्रोजेक्ट को पूरा कर सकेंगे, जिसके कारण आपको काफी धन लाभ होगा। आप अपनी आर्थिक जरूरतों को पूरा करने के लिए पहले से व्यवस्था रखें। सप्ताह के मध्य में आप आर्थिक भविष्य सुरक्षित करने के लिए निवेश पर ध्यान देंगे। सप्ताह के अंत में आपकी कम्युनिकेशन में बढ़ोतरी होगी। विद्यार्थी शुरुआत से ही पढ़ाई में मन लगा सकेंगे और आप मस्ती के साथ ज्ञान प्राप्ति के लिए प्रयास करेंगे। बड़े आपके पक्ष में होंगे और प्रत्येक मामले में उनका पूरा मार्गदर्शन मिलेगा। इस सप्ताह आपके नए दोस्त भी बन सकते हैं। यूं तो आप पिछले कुछ समय से अपने प्रिय पात्र के साथ काफी अच्छा समय गुजार रहे हैं और अभी भी यह स्थिति वैसे ही बनी रहेगी। सप्ताह की शुरुआत में आपको अपनी वाणी में स्पष्टता रखनी होगी। स्वभाव में अहंकार को दूर करना होगा। आपके अपने परिवार वालों के साथ संबंध अच्छे बनेंगे। आपका स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और जो लोग पहले से ही किसी बीमारी से पीड़ित हैं उनके स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिलेगा। हालांकि दांत, कंधे में दर्द, गले से संबंधित छोटी मोटी समस्या हो सकती है। इस सप्ताह आप शुरुआत में आय बढ़ाने पर ध्यान देंगे और आपके प्रत्येक कार्यों का फल आपको अपने आत्मविश्वास से मिलेगा। लेकिन शुरुआत के प्रारंभ में खर्च की अधिकता रहने की संभावना है। जो लोग बिना योजना के आगे बढ़ेंगे उनको दूसरों के सामने हाथ फैलाने की नौबत आ सकती है। आप अपने खर्चों को नियंत्रण में रखें, अन्यथा बाजी आपके हाथ से निकल जाएगी। निवेश के मामले में आप अच्छा निर्णय ले सकेंगे। प्रोफेशनल मोर्चे पर आप स्थिर गति से आगे बढ़ेंगे। अभी आपको बाजार की प्रतिस्पर्धा की शुरुआत में आप काफी उत्साह में आकर काम करेंगे और आपकी वैभिक प्रतिभा आपकी मदद करेगी। वाणी के प्रभाव वाले कार्यों में आप थोड़ा सतर्क रहें। अगर आपके प्रेम संबंधों की बात करें तो आप दोनों के बीच पारस्परिक प्रेम संबंध बना रहेगा और खास दोस्तों में से ही किसी के साथ संबंधों की शुरुआत हो सकती है। सप्ताह की शुरुआत के बीच आप दोनों के बीच कम्युनिकेशन बढ़ेगा और आप संबंधों में आगे बढ़ सकेंगे। लेकिन दूसरे और तीसरे दिन चंद्रमा कमजोर होने से मानसिक चंचलता और व्याकुलता आपके संबंधों में तनाव का कारण बन सकती है और जो लोग पहले से संबंधों में हैं उनके लिए स्थिति अनुकूल प्रतीत हो रही है। चलिए बात करते हैं विद्यार्थियों की। इस सप्ताह आप अपने अध्ययन पर काफी ध्यान देंगे, लेकिन दूसरे और तीसरे दिन आपकी मानसिक स्थिति थोड़ी सी अस्थिर होगी, इसलिए आपका अध्ययन में मन नहीं लगेगा। अभी आप दोस्तों के साथ विशेष रूप से अध्ययन पर चर्चा कर सकते हैं और उनसे आपकी शिक्षा में कुछ न कुछ सहायता मिलने की संभावना है। इस सप्ताह आपको सांस की तकलीफ, फेफड़े की बीमारी, अत्यधिक खांसी और जुकाम जैसी समस्या होने की अधिक संभावना है। यदि आपके कंधे की मांसपेशियों में दर्द होता है तो इस समय आपको भारी वजन न उठाने की सलाह दी जाती है। तो कुल मिलाकर ये सप्ताह आपके लिए मिला जुला जाने वाला है। तो ये था वृषभ राशि वालों के लिए जून दो हज़ार बीस के पहले सप्ताह के बारे में।